एक टीनेज लटकी ने कुछ पैसों के लिए फोटो शूट किया और इसके बाद वो घर से भाग जाती है अब नई सीटी में भी पैसों के लिए उसे एक स्टेप फर्दर जाना पड़ता है अब उसकी चॉइस उसे कहा लेकर जाए कि यही हम आज की मूवी अब चेरी जो 2012 की म देखते हैं उसके साथ रिलेशनशिप में बहुत ही खुश थी हुआ स्कुल में है और उसकी घर के फाइनाशल सिचुएशन अच्छे नहीं होती तो उसे बाहर लॉंडरी में काम करना पड़ता है उसकी घर पर उसकी मदर फादर और सिस्टर है उसके फादर कभी भी घर मे कोई भी ध्यान नहीं देते और उसकी मदर हमेशा ड्रंक होती है आज रात भी उसकी मदर बहुत जादर ड्रंक हो गई थी तो उसने उसे समाल लिया इसके बाद वो रात में अपने फ्रेंड एंडू के साथ एक पार्टी में आई उसका बॉइफ्रेंड जो एक बैंड में ह वो आज रात यहां प्ले कर रहा था उसने उसे कहा तुम वर्ल्ड में सबसे ब्यूटिफुल लड़की हो इसके बाद इखर जाते है और इंटिमेट हो जाते है सुबा एंजलीना का बॉइफ्रों उसे सजेस्ट करता है तुम्हें पिक्चर्स लेने चाहिए उसे आए तो घर में खाना भी नहीं था वो और उसके सिस्टर वैसे सोचाते है नेकसीन में एंजलीना और एंड्रू इस स्कुल में लंच कर रहे थे एंजलीना ने कुछ भी लाया नहीं था तो एंड्रू अपना लंच उसके साथ शेर करता है उसका बहुत अच्छा फ्रेंड आज एंजलीना ने सोचा और वो फोटो शूट करने के लिए रेडी थी क्योंकि उसे पैसो की जरूरत है वो इन सब से निकलना चाहती है वो लोकेशन पर पहुँचे वह फोटो शूट करने वाले का नाम था वान वान उससे कहता है कि तुम्हें एक फोटो शूट के मैं 300 दोंगा एंजलीना ने का कि मैं सिर्फ एक ही फोटो शूट करने वाली हूँ और इसके मुझे 500 डॉलस चाहिए वो इसके बिना मानने नहीं वाली थी तो वान को उसे उतने सारे पैसे देने ही पड़े और इसके बाद ये फोटो शूट स्टार्ट होता है एंजलीना ने इस कोई भी कुछ भी चीज नोटिस नहीं करेगा ये दोनों अपनी लाइफ से तंग आ गए थे नेक्स डे एंजलीना स्कूल जाने का प्रिटेंड करती है उसकी मदर ने कहा मैं तुम पर बहुत प्रावड हूँ तुम सब चीज़े सही से कर रही हो वो घर से निकली और एंड अगली दिन ये दोनों अलग-अलग जौब के लिए इंटरिव्य देते एंजलीना को एक पार में एजवेट्रेस का काम मिल गया यहाँ पर एक राथ हमारा और एक मेन क्यारेक्टर जिसका नाम है फ्रैंसिस के अपने फ्रेंड के साथ आया हुआ था उसके फ्रेंड की शादी होने वाली थी तो उसे एक बैचलर पार्टियों दे रहा था इस बार में कुछ स्रिपर्स भी थे तो उसने उन्हें हायर किया जब एंजलीना उसके पास ड्रिंग लेकर आए तो उसे वह बहुत पसंद आती है उसे उसने एक बड़ी सी टीप दी है इस वेट्रेस के जॉब के अलावा एंजलीना को और भी जादा बैसों की जरूरत थी वो अपने एक फ्रेंड से बात करती है तो उसने गा तुम यहाँ पर डांस करने का काम कर सकती हो एंजलीना को एक काम करना कमफरडेबल नहीं लगता उसके जॉब के बारे में वो डिसकस कर रहे थे तो उसके फ्रेंड को बता चला कि एंजलीना ने अल्रेड एक शूट किय हुआ है तो फ्रेंड से जिस्alnız करती है यहाँ पर भी बहुआ सारे स्डूडियो है जहाँ बजा कर तुम अपने लिए एक वीडियो शूट कर सकते हो इस वीडियो के लिए बहुँत सारे पैसे देते हैं एंजलीना भी इस बारे में सोचती है यही बज़ जब Francis अपने फ्रेंड के साथ enjoy कर रहा था तब इसका फ्रेंड एक लड़की को छेड़ने लग जाता है इस वज़े से यहाँ पर trouble हो गया उसका फ्रेंड बहुत ज़ादा drunk हो गया था तो Francis उसे बाहर ले कर गया Angelina के सामने ऐसे हुआ वो नहीं चाहता था कि Angelina उसे कुछ गलत समझे तो Francis उसके पास गया उसे अपने फ्रेंड के लिए sorry कहा Angelina उसे अपने फ्रेंड को समालने के लिए कहती है इसी के parallel में Andrew भी अपने फ्रेंड के साथ एक party में गया हुआ था यहाँ इन parties में जो भी होता है यह Andrew को बहुत सही लगा उसे city बहुत पसंद आ रही थी वो रात में जब Angelina के पास आया तो बहुत ज़्यादा खुश था तो सबने party के बारे में सब कुछ बताता है Angelina Andrew से कहती है तुमें एक बहुत अच्छे लड़के हो तुमें एक बहुत अच्छे लड़की मिलेगी जो वर्ल्ड की सबसे लखी लड़की होगी Andrew कहता है कि शाय दो लड़की मुझे मिल चुकी है पर मुझे पहचाने नहीं पाती अक्च्छल में Andrew Angelina से बहुत प्यार करता था पर वो कभी भी ये बात रियलाइज नहीं करती अगले दिन Angelina विडियो शूट के स्टूडियो पर आई यहाबर सब कुछ चीज़े बहुत ही प्रोफेशनल थी एक प्रोफेशनल कॉंट्रैक्ट था सब चीज़ों को क्लियर कर दिया जा रहा था वहाँ की असिस्टन Angelina को सब कुछ चीज़े क्लियर कर देती है कि Angelina क्या क्या चीज़े करने के लिए कंफ़रेबल हो की और वही काम वो से देंगे इस काम के लिए Angelina को बहुत अच्छे से पैसे मिलने वाले है इसके बाद Angelina अपने शूट के लिए रेडी हो रही थी यहाँ पर कुछ और लेड क्या थी जो से कंफ़रेबल फिल करा दिया उन्होंने कहा कि तुम्हारा शूट मार्गरेट के साथ है और तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा मार्गरेट इस वीडियो शूट की डारेक्टर थी इसके बाद Angelina का मार्गरेट के साथ वीडियो शूट स्टार्ट होता है Angelina को क्या क्या करना है यह सब मार्गरेट बता रही थी Angelina की ब्यूटी से मार्गरेट बहुत इंप्रेस थी उसे कहती है तुम्हारे साथ फिर से काम करने के लिए मुझे अच्छा लगेगा इसके बाद नेकसिन में आज रात एंजलीना फिर से बार में काम कर रही थी तुम्हें फ्रांसिस मिलने के लिए आता है वो एक मैगजिन पढ़ रही थी जिसमें कुछ आर्ट है तो फ्रांसिस ने इसके बार में उसे पूछा वो गहता है कि आर्ट एग्जिविशन होने वाला है यह तुम्हें परसनली जा कर देखना चाहिए तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा एंजलीना उसे इतना जादा भाव नहीं देती पूछती है क्या तुम्हें कुछ ड्रिंग चाहिए फ्रांसिस ने का कि जो ड्रिंग तुम्हें अच्छा लगे वो मुझे सर्व करतो ड्रिंग देते वक्त वो उसके ड्रिंग में थूख देती है फ्रांसिस ने यहीं ड्रिंग कर लिया इस पर Angelina ने हस दिया और इसके बाद इनकी बात्ची स्टार्ट हो गई थी एक दिन Francis ने Angelina को डेट के लिए पूचा और वो इसके लिए एक्साइडेट थी एक्च्वल में आज राद Angelina और Andrew का मुवी देखने का प्लान था पर Francis के साथ डेट पर जाने के लिए वो Andrew का प्लान कैंसल कर देती है बैचारे Andrew को बुरा लगा इस डेट पर Francis Angelina को उसी आर्ट एक्जिबिशन में लेकर आया था जिसके बेंटिंग Angelina मैगजिन में देख रही थी यहाँ Francis ने Angelina को इसके आर्टीस से मिल वाया एक्च्वल में यह Francis की मदर ही थी मदर को पता था कि Angelina क्या काम करती है वोसे रिस्पेक्ट नहीं देती और वहाँ से चली गई Francis Angelina को सौरी कहता है उसने का मेरी मदर को मुझे कुछ भी बताना नहीं चाहिए था Angelina कहती है तुमने जो भी किया ठीक किया एडलीस तुम मुझे छुपा तो नहीं रहे है मैं जैसी हूँ उसी तरीके से तुम मुझे एक्सेप्ट कर रहे हो इसके बाद Francis Angelina को एक प्रावेट पेंटिंग दिखाने के लिए लेकर आता है Francis के पास कुछ ड्रक्स थे यह उसने खुदने लिए और Angelina को भी देता है उसने कहा कि मुझे भी पेंटिंग करना बहुत अच्छा लगता था उसने इसके ग्लासे स्विगरा सब कुछ लिए थे पर उसके टीचर ने उसे कहा कि आर्टिस बनना बहुत ही हार्ड होता है तुम दस साल स्ट्रगल करोगे और उसके बाद तुम्हें पता चलेगा तुम्हारे पास टैलेंट है भी या नहीं फ्रांसेस के लिए करना हार्ड था तो अब वो उसकी जगा बर लॉयर बन चुका था वैसे भी अपनी लाइफ से वो खुश है इस तरीके से प्रिटेंड करता है एंजिलिना को उसके लिए बुरा लगा इसके बाद दुनों रूफ पर आ है एक दूसरे को किस करते है नेक सिर्मम देखते है कि वीडियो डारेक्टर मारगरेट ये एंजिलिना की फोटोस देख रही थी एक्चुल में उसे बहुत पसंद आई थी ये जब वो देख रही थी तो उसकी गल्फिन ने नोडिस किया जिसका नाम था जिलियन जिलियन कहती है कि एंजिलिना की एज बहुत ही कम लगती है इस तरीके का उसका फोटो शुट करना ये बहुत ही गलत है मारगरेट ने कहा कि उसकी एज सही है कोई भी वरी मत करो जिलियन को पता था कि मारगरेट जूट कह रही है अगली राज जब मागरेट अपने फ्रेंड्स के साथ एक बार में आई हुई थी यही पर वो एंजलिना को नोटिस करती है और उसको बार-बार देख रही थी उसकी फ्रेंड ने ये सब चीज नोटिस की मागरेट जब घर पर आए तो जिलिन उसे बात करती है कैती है कल रात तुम जिस लड़की का फोटो शुट देख रही थी यह तुमने नहीं किया था उसे लगता है कि मागरेट उससे कुछ छुपा रही है मागरेट ने कहा कि मेरा प्रोफेशन है मुझे यह सब चीज़े स्टड़ी करनी पड़ती है जिलिन को यह सब सही नहीं लगता तो मागरेट नहीं कहा कि हम इतने सालों से रिलेशनशिप में है और अब तुमें इन सब चीज़ों का टेंशन आ रहा है इस फाइट की वज़े सो डिस्टरब थी तो कल जब वो शूट पर गई तो सही से डारेक्ट नहीं कर पाती निकसिन में हम देखते हैं कि एक दिन एंजलिना की मदर और उसकी सिस्टर उसे सप्राइज देने के लिए उसके घर बर आय हुए थे एंजलिना के बारे में उसके रूममेट ने उसे सब कुछ बताया था पर हो क्या करती है ये नहीं बता है एंजलीना आजकल फ्रांसिस को डेट कर रही थी तो इसके लिए उसकी मदर excited है वो फ्रांसिस से मिलना चाहती है ये सब फिर मिलकर रात के लिए डिनर का प्लान करते है एंजलीना अपनी मदर और सिस्टर को एक अच्छे से रेस्टार्ण में लेकर आई थोड़ा टाइम हो गया पर फिर भी फ्रांसिस यहां आया नहीं था एंजलीना उसे कॉल लगाती है पर वो काम में ज़रा बीजी था मदर को लगता है कि फ्रांसिस में कुछ गड़ बड़ है वो एंजलीना से कहती है तुम्हारी आंड का भी ऐसा एक बॉइफ्रेंड था जब भी कुछ में जीज होती थी वो कभी भी आता नहीं था पर वो एक ड्रगिस था उसके ड्रग्स की आदत की वज़े से तुम्हारी आंड की लाइफ भी खराब हो गई थी एंजलीना को इस सब सुनकर बहुत बुरा लगा फ्रैंसिस भी अल्डेरी ड्रग्स करता है तो शायद ये भी हो सकता है एंजलीना की सिस्टर अब भी उससे कोई भी बात नहीं कर रही थी रात में इसके बारे में एंजलीना ने अपने मदर से बात की मदर ने कहा कि आजकल उसकी तब्याट ठीक नहीं है पिसले 6 मन से उसके पेट में दर्द होता है हमारे पास कोई भी इंशौरंस नहीं तो मैं उसे हस्पिटल में नहीं ले कर जा सकती है एंजलीना को बहुत बुरा आगा वो कहती है उसके डिटमेंट में जितने भी पैसे लगेंगे इस सारे में पेग करूंगे कोई भी वरी मत करो मदर कहती है मैं तुम पर बहुत प्राउड हूँ अरली दिन जब फ्रांसेस एंजलीना से मिलनी के लिए आया तो उसे हो रोज देता है और इन रोजेस की वज़े से एंजलीना का सारा गुसा उस पर चला गया एंजलीना जब घर पर आई तो उसकी मदर जल्दी से यहाँ से निकल रही थी एंजलीना ने मदर को अल्डेटी पैसे दिये थे मदर एक बहुत बड़ी ड्रंक है सारे पैसे उदारो पी कर उड़ा देगी एंजलीना की सिस्टर ने उसे बात कि कहा कि मुझे पैट में कोई भी दर्द नहीं होता मदर तुमसे जोट कह रही थी सिस्टर कहती है तुमने जो भी किया सही किया थोड़े दिन में मैं भी घर से भाग जाऊंगे एंजलीना अपनी सिस्टर को समझाने की कोशिश करती है ऐसा कुछ भी मत करना पर वो उसे समझा नहीं सकती क्योंकि उसने खुद ने ऐसा किया था इसके बाद नेकसिन में हम देखते है मार्गरेट जिलियन की ऑफिस के पार्टी में उसके साथ आई हुई थी यहाँ पर एक कोवरकर के साथ वो बात कर रहे थे जिलियन का कोवरकर मार्गरेट से बुचता है कि तुम क्या करती हो इस पर जिलियन ने अंसर दिया क्यों न्यूड वीडियो शूट करती है वो मार्गरेट को जलील करना चाती थी इस पर इन दोनों में फाइट हो जाती है ये एक दूसरे पर गुसा हो रहे थे पर घर आने के बाद इंटिमेट हो गए इसके बाद नेकसिन में एंड्रू और एंजलिना ये पूरा दिन एक साथ पेंट करते पाक में आये और एक जगा बेटे थे एंजलिना कहती है कि इसके फ्रांसिस को में बहुत लाइक करते हूँ उसने एंड्रू को एक बड़ी से बिल्डिंग दिखाई जहाँ पर फ्रांसिस रहता है वो आजकल सोच रही थी कि किसी आत्मी के साथ वीडियो बनाए एंड्रू कहता है कि बहुत ही अलग होगा एंजलिना ये करे ये उसे सही नहीं लगता अगले दिन जब मारगेट उठी तो जीलियन वहाँ से जा चुकी थी बीना कुछ कहे उसने उसे ब्रेक अप कर लिया है जैसे कि हमें पता है ये फ्रांसिस को ड्रूग की आदत है अपने ड्रूग डीलर के पास वो लेने के लिए गया पर वहाँ पर वो नहीं था वो आसपास पुछने की कोशिश करता है पर इस तरह के से ड्रूग डीलर के बारो में पुछना एक गलत बात है तो इस वज़े से फ्रांसिस को बहुत मारा जाता है अब Angelina ने डिसाइड कर लिया था कि वो एक आदमी के साथ विडियो शूट करे कि ये शूट करकर वो वापस आए Francis को आज बहुत मारा था तो इस वाज़े सो डिस्टब था वो Angelina को लेकर भी बहुत सारी चीज़े सोचता है उसने उसे डारेक्ट लिखा कि जो तुम काम करती हो ये बहुत ही घटिया काम है Angelina कहती है कि तुम जो भी करती हो इससे मुझे कोई भी प्रॉलम नहीं है जैसा उसका ड्रग्स करना उसकी लाइब बहुत ही घटिया है पर फिर भी सब कुछ चीज़ों एड़िस्स करती है इन दोनों में जगड़ा हो गया और वो ब्रेकप कर लेते है फ्रांसीस जब उसे घर लेकर जा रहा था तो घर जाते जाते ही वो ड्रग्स में था तो इस वज़े से एक्सिटन्ट हो जाता है एंजलीना को वैसे ही छोड़ कर वहाँ से भाग गया वैसे एंजलीना को भी ज़्यादा चोट आई नहीं थी इस सब इंसेजन्ट की वज़े से अब इनकी रिलेजेंशिप रिकवर नहीं हो सकती एंजलीना जब घर पर आये तो एंड्रू उसकी वीडियो देख रहा था ये देखकर उस वर बहुत चिलाती है वो अब उसके साथ नहीं रह सकती थी एंड्रू कहता है कि इसमें मेरी कोई भी गल्की नहीं है तुम हमेशा मुझे सिर्फ तुमारे एक पेट की तरह ठीट करती हो हम एक दुसरे के साथ इतना अच्छा टाइम स्पेंट करते हैं और तुम हमेशा मुझे इग्णॉर करते हो एंड्रो ने का इस सारा वर्ल तुमें देख सकता है और मुझे ही देखना अलाउड नहीं ऐसा क्यों एंजलीना कहती है कि उस वीडियो में जो लड़की है वो में नहीं एक्चॉल में मैं बहुत अलग हूँ उसने पूछा क्या तुम मुझसे प्यार करते हो एंड्रो इस पर कुछ भी नहीं बोलता क्योंकि यह ओवियस था एंजलीना ने कहा कि अगर तुम मुझसे सचमूच में प्यार करते हैं तो इस सब चीजे नहीं देखते हैं वो फिर डिस्टब होकर एक बार में आके और यही पर मार्गरेट थी यह दोनों एक दुसरे से बात करने लगते हैं जो भी हुआ था एंजलीना ने उसे सब कुछ कहा मार्गरेट ने भी बताया इमें जो भी करती हो इमेरे पैरेंट्स को अच्छा नहीं लगता उन्हें लगता है इमें डारेक्ली हेल में जाने वाली हूँ मार्गरेट कहती है कि जो भी हो जो काम में करती हो इसमें मैं सैटिस्वाइड हूँ मुझे किसी के भी अपरूल की जरूद नहीं है यह लोग सही जीज करने की कुशिश करते हैं और कभी भी अपनी लाइफ में खुश नहीं होते अंजलीणा को भी बात सही लगी यह दोनों बहुत सारे चीज़ों पर कनेक करवाते हैं इसके बाद इन्होंने किस कर लिया अंजलीणा मार्गरेट के साथ कई और यह इंटिमेट हो जाते हैं अब इसके बाद मुवी में बहुत सारा टायम गुजर चुका है Margaret और Angelina ये अब relationship में थे और दोनों बहुत खुश है Angelina भी अब as a film director जॉब कर रही थी उसने actual में model करना छोड़ दिया था उसने finally अपनी life को एक track पर लाया है और इसी के साथ ये movie end हो जाती है